हेलो, नमस्कार दोस्तो, दोस्तो, आज किस वीडियो में बताएंगे कि आखिर क्यों सीवलिंग के उपर रखा जाता है एक एक बून टपकने वाला पानी का कलस आपने तमाम मंदिरों में सीवलिंग के उपर एक कलस रखे देखा होगा जिसे 24 घंटे एक एक बोन गिरता है या देखकर कई बार मन में प्रेश्ट में उड़ते होंगी कि आखिरेसक क्यों किया जाता है अब सभी जानते कि सावन का महिना चल रहा है इस मौकी पर आज हम आपको बताएंगी कि सीवलिंग के उपर 24 घंटे जल की बोन गिरने का रहस क्या है ये धार्मी काड़ों पर नजट डाले तो उसका संबंद समुद्र मंथन से जुड़ा हुआ है समुद्र मंथन के दौरान निकले हला हल विश्को पीने के बाद महाकाल का गला नीला पड़ गया था और उनके सरीर में बहुत जादा जलन हो रही थी उनका मस्तख गर्म हो गया था तब उनके सीर और माथे को ठंड़क पहुचाने के लिए उनकी उपर जल जड़ाए गया इससे महादेव की सरी को थोड़ ठंड़क बिली तब इसे महादेव को जल अभिशेक अत्यन प्रे हो गया इसलिए महादेव की भक्त उनकी पूजा के दोरान जल अविशेक जरूर करते हैं वही महादेव को ठंड़क पहुचाने की भाव से सीवलिंग पर कलस इस्थापित किया जाता है जिसे 24 गंटे बून बून करके जल टपकता है खास तोर पर ये कलस गर्मी की दिनों में रखा जाता है माना जाता है कि जो भी भक्त सीवलिंग पर पानी का कलस स्थापित करता है एक एक बून के साथ उसका हर संकर दोर हो जाता है वहीं अगर बेग्यानिक द्रश्टी से देखा जाए कि आखिर सियूलिंग के उपर बून बून करके पानी क्यों टपकाया जाता है तो ये बहुत ही सक्त साली सुर्जन है तमाम बेग्यानिक अर्धेनों में इस पश्ट हो चुका है कि सियूलिंग एक न्यूकलियर रियक्टर की रूप में काम करता है ये आप भारत का रेडियो एक्टिविटी मैप उठा कर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भारत सरकार की न्यूकलियर रियक्टर के अलावा सभी जोत लिंगों के स्थानों पर सबसे ज़्यादा रियेटेशन पाय जाता है एक सिविलिंग एक न्यूकलियर रियक्टर की तरह रेडियो एक्टिव एनरजी से भरा होता है इस प्रलैकारी उजा को सांथ रखने के लिए हर सिविलिंग पर जल चढ़ाय जाता है वह एक कुछ मंदिरों में कलस में जल भर कर ही सिविलिंग के उपर रख दिया जाता इसे गेती एक एक बुन सिविलिंग को सांथ रखने का काम करती है उमिद करते हैं कि आप लोग को हमाई द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी होगी और समझ भी आई होगी धन्यवाद